सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां कैसा रहीगा आपका दिन सुरुवात करते हैं आज के सुवेचार सी यदि किसी कार्य को करने में आपको मचन ही आ रहा तो इसका अर्थ वो कार्य आपकी लायक नहीं है अमेशा खुश से प्रश्न कीजिए कि मैं सबसे अलग क्यों हूँ सफलता आपके कदम चूमेगी यदि आप जिन्दगी के रेस में धीरे चलते हुए भी यदि रूके नहीं तो यकीन मानिये आप सबसे तेज हैं तो चलते रहिए आज का पंचांग 26 दिसंबर दो हशार बाइस दें शोम मार पॉश मास के सुकल पक्ष की चतूर थी ती थी रातरी एक बच कर 38 मिलट तक रहेगी इसके उपरांथ पंचमीती थी प्रारम हुचाईगी श्रवर नामक नक्षत्र साम चार बच कर 41 मिलट तक रहेगी इसकी भूकाल अर्था दिन का सबसे असुप समय सुबा 8 बच कर 25 मिलट सी 9 बच कर 37 मिलट तक रहेगी इसके उपरां उम्राशी पर संचार करेगी और आशूर्य धनु राशी पर रहेंगी करक राशी 26 दिसंबर दो हशार बाइस दिन सो मार जब आप कुछ बड़ा खरीदने या किसे सौदे के बारी में सोसती हैं तो दुश्रों की सला और अनुभा अवश्य शुनी किसे समारो सम्मेलन वैपार या कानूनी मामलों पर चर्चा करनी के लिए कोई बैठा कभी आपको वैस्तरक शक्ती है जिन्हें आप प्यार करती हैं वो ही आपकी प्रेड़ना और सच्ची राय का इस्तरोत है इस आरों पर नाचने वाले लोग आपकी कोई मदद नहीं कर शक्ती अपने वैस्तरक आरे करम से समय निकालें और परिवार के साथ व्यतित करी आपका सबसे अच्चा दुस्मन आपको उतना नुक्षान नहीं पहुचा सकता जितना नुक्षान आपके खराब विचार आपको पहुचा सकती है इस राशे वालों को आज अपनी मन में कुछ सकारात्मकता रखनी चाहिए और अपनी जीवन मैं समश्याओं के बारे में अधिक न सोचना चाहिए अधिक नहीं सोचना चाहिए अपने मन में न करात्मक विचारों को रखने से बचना होगा और किसे विपरित परिस्थिती में आज़्यआप अपने करोद पनी यंत्रन बनाए रखी नहीं तो समश्य हो सकती है आपको कोई मितर आपके लिए कोई मन पसंद वस्टू लेकर आ सकता है आपको आज किसी कानूनी मुद्दे को जल्दी निप्टानी की कोशिश करनी होगी नहीं तो वह लंबा खीश सकता है आपिस में आपको अपने काम पर फोकस करने की ज़रूरत है आज जीवन साथी से किसी बात को लेकर नराज हो सकती है और आप परिवार में किसी पूजा पार्ट वबोजन कीरती आदी का आयूजन करा सकती है परिवार में किसी वरिष्ट सदर्शे को रेटायर्मेंट मिलने से परीजनों का आना जाना लगा रहेगा शौधान्या आपके लिए दिन कुछ समश्चाएं लेकर आ सकता है आप अपने बढ़ते हुए खर्चों को लेकर परिशान रहेंगे जिनके लिए आप अपनी माताजी से बाचीत भी कर शकती हैं आपिस में काम का बोज बढ़ने से आप परशान हो सकती हैं और जीवन साथी के स्वास्व में गिरावाट होने के कारण भी भागदोर करनी पर सकती है लेकिन किसे भी इस्थिते में आप धैर्य बनाए रखें नहीं तो समश्चा हो सकती है बात करते हैं लव लाइफ की साथी के रिस्ते में शारिक आकरशन नहीं बलकी दिल से जुड़ा होना जरूरी है आपकी प्रसनालिटी और गुड़ो के कारण हर कोई आपको जानना और आपके करीब आना चाहता है आज किसी भी विशय के बारे में सोस समझ कर निर्णा ली आज आपका दिन बेहर शुब है अगर एक अच्छे दोस्ते की तलास है तो आज ओल्लाइन किसी खास को डूढ़ी रास्ते में कोई पसंद आये तो उसे देख कर मुस्कुराएं किसी अश्नभी से बात करके देखी भागया आपका साथ देखा अगर विवाहित है तो अपनी साथी के साथ कोछ यादगाल लम्ही व्यतित करी बात करते हैं करियर की आसार वजनिक दुस्मन या रासनितिक विपक्षी पक्ष आपको नुक्षान पहुचा सकती है इसे लिए मामूली मुद्दों में उलचनी से बचें और लक्ष की तरब धिहान दें वैपार और धन के मामलों में आज के दिन अच्छा है अपने ग्राहकों को परियापत शेवा प्रदान करें ताकि आपका वैपार बढ़े आज आपके वैविशाइक जीवन में उतार चड़ाव आनी की शिंभाव नहीं क्योंकि आपकी योशनाय और रणनीत्या सही से काम नहीं कर रही आपके काम के साथ साथ आपके वैक्तिकत जीवन में भी परिवर्दान आ सकता है कानूनी परशानियों से आपके वैपान में समश्य उद्पर न होगी सबसे पहली उद्पर विश्वास करें और मन की शांती तलास करी बात करती हैं सेहत की कंधों में दर्दे की सिकायत हो शक्ती है और इस कारण से आपका काम भी प्रभावित हो शक्ता है सुभा साम के ठंड से बच्ची, सेहत का दिहान रखी, आज का उपाए, आज अब भोले नात की पूछा करें शुब रही का जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें, आपका दिन शुब हूँ